Hello friends, welcome to exam Soch पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे भारतीय संविधान के टॉप 100 क्वेश्चन। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो बहुत ही शानदार ज़बरदस्त होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? संसद के पास होता है। केवल संसद उच्चतम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ा सकती है। अगला क्वेश्चन, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 28 जनवरी 1950 को हुई थी। 28 जनवरी 1950 को। और कहाँ पर हुई थी? नई दिल्ली में हुई थी। सर्वोच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। 28 जनवरी 1950 को सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना नई दिल्ली में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित कुल कितने न्यायाधीश हो सकते हैं? चौंतीस न्यायाधीश हो सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित कुल चौंतीस न्यायाधीश हो सकते हैं और तैंतीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। इसके अलावा एक मुख्य न्यायाधीश होता है। अगला क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसे प्राप्त है? संसद को प्राप्त है। केवल संसद उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश किस प्रक्रिया के द्वारा हटाए जा सकते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा संसद की अनुशंसा पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है, राष्ट्रपति के द्वारा संसद की अनुशंसा पर। अगला क्वेश्चन, सामान्यतः उच्चतम न्यायालय सभी मामलों की सुनवाई नई दिल्ली में करता है, परंतु किसके अनुमोदन से वो किसी अन्य स्थान पर भी सुनवाई कर सकता है? उच्चतम न्यायालय के अनुमोदन पर सर्वोच्च न्यायालय किसी अन्य स्थान पर भी सुनवाई कर सकता है, उच्चतम न्यायालय के अनुमोदन पर। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है? अनुच्छेद 134 क्लोज 1 है जो अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है। आर्टिकल 134 क्लोज 1 है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामलों की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? न्यायाधीशों की संख्या कम से कम पाँच होनी चाहिए, कम से कम पाँच न्यायाधीश होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र और राज्यों के मध्य होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति आती है, इसकी मूल आधिकारिकता के अंतर्गत आती है, मूल आधिकारिकता के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत किस वाद में प्रतिपादित किया था? केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद 1973 का जो वाद है, इस, इसमें उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत का प्रतिपादन किया, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद में। अगला क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनर्विलोकन हेतु अधिकृत करता है? अनुच्छेद एक सौ सैंतीस है जो अधिकृत करता है। अनुच्छेद एक सौ सैंतीस है, आर्टिकल 137 है। अगला क्वेश्चन, भारत में संविधान की मूल संरचना यानी कि बुनियादी ढांचे के सिद्धांत का स्रोत है। न्यायिक समीक्षा है। मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत न्यायिक समीक्षा है। अगला क्वेश्चन, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे है? सर्वोच्च न्यायालय को है, सुप्रीम कोर्ट को संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की आधिकारिकता के अंतर्गत कौन-कौन से मामले आते हैं? मूल अधिकारों का प्रवर्तन, ये उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों की आधिकारिकता में आते हैं, मूल अधिकारों का प्रवर्तन। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का संरक्षक कौन है? सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट भारतीय संविधान का संरक्षक होता है। अगला क्वेश्चन, भारत के प्रथम दलित मुख्य न्यायाधीश कौन थे? न्यायमूर्ति के सी बालकृष्णन भारत के प्रथम दलित मुख्य न्यायाधीश थे, न्यायमूर्ति के सी बालकृष्णन। अगला क्वेश्चन, संविधान की व्याख्या से संबंधित सभी विवाद सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष किस आधिकारिकता के अंतर्गत आते हैं? प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कानूनी मामलों पर उच्चतम न्यायालय से किसे परामर्श लेने का अधिकार है? राष्ट्रपति को अधिकार है, सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार है राष्ट्रपति को, और ये अनुच्छेद एक सौ तिरालीस में बताया गया है, आर्टिकल एक सौ तिरालीस में बताया गया है कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है कानूनी मामलों पर। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करता है? अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करता है, अनुच्छेद 32 के तहत, और अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए किसी व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष तक उच्च न्यायालय में वकालत करनी चाहिए? कम से कम 10 वर्ष वकालत करनी चाहिए सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए। अगला क्वेश्चन, भारत के न्यायालयों में से किसे या किन्हें अभिलेख न्यायालय माना जाता है? उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय को अभिलेख न्यायालय कहा जाता है। उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय को, यानी ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, लोक हेतुवाद पीआईएल की संकल्पना का उद्गम किस देश से हुआ था? संयुक्त राज्य अमेरिका से हुआ था। संयुक्त राज्य अमेरिका से लोक हेतुवाद की संकल्पना का उद्गम हुआ है संयुक्त राज्य अमेरिका से। अगला क्वेश्चन, राज्य का कार्यकारी एवं संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल होता है। राज्य का कार्यकारी और संवैधानिक प्रमुख राज्य का राज्यपाल होता है। अगला क्वेश्चन, किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? संविधान के अनुच्छेद 155 के अंतर्गत राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, आर्टिकल 155 के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन, विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? कुल सदस्यों का एक बटे छः भाग राज्यपाल द्वारा विधान परिषद में मनोनीत किया जाता है, कुल सदस्यों का एक बटे छः भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश तथा ओडिशा में एक जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। राज्य का राज्यपाल झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और ओडिशा राज्य में एक जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति करता है। अगला क्वेश्चन, राज्य विधानसभा के सत्रावसान यानी कि प्रोरोगेशन का आदेश किसके द्वारा दिया जाता है? राज्यपाल के द्वारा दिया जाता है। राज्य राज्य विधानसभा के सत्रावसान का आदेश राज्यपाल के द्वारा दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, राज्यपाल किसकी सलाह पर जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, स्थानांतरण और प्रोन्नत कर सकता है? उच्च न्यायालय हाईकोर्ट के आदेश पर राज्यपाल ऐसा कर सकता है। अगला क्वेश्चन, राज्यपाल के वेतन और भत्ते किस निधि से दिए जाते हैं? राज्य की संचित निधि से दिए जाते हैं। राज्यपाल के वेतन और भत्ते राज्य की संचित निधि से दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? अनुच्छेद 200 आर्टिकल 200 के अंतर्गत राज्यपाल किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है, आर्टिकल 200 के तहत। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में राज्यपाल का मासिक वेतन कितना है? तीन लाख पचास हजार है। वर्तमान में राज्यपाल का वेतन तीन लाख पचास हजार है। अगला क्वेश्चन, राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है राज्यपाल, राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जम्मू एवं कश्मीर के उपराज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल यानी केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राज्यपाल बनने वाली पहली महिला कौन थी? सरोजिनी नायडू थी। सरोजिनी नायडू भारत की प्रथम महिला राज्यपाल थी और ये कहाँ की राज्यपाल बनी थी? उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल बनी थी। उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल बनी थी सरोजिनी नायडू, उत्तर प्रदेश की। अगला क्वेश्चन, राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया है? संविधान के अनुच्छेद 333 के द्वारा किया गया है, आर्टिकल 333 के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राज्य विधानमंडलों का उच्च सदन कौन सा है? विधान परिषद उच्च सदन होता है। विधान परिषद उच्च सदन होता है और विधानसभा निम्न सदन होती है। विधानसभा निम्न सदन होती है और विधान परिषद उच्च सदन होता है। तो आप विधानसभा को भी याद रखिएगा, विधानसभा निम्न सदन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यों के वित्तीय लेखों पर कौन नियंत्रण रखता है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी राज्यों के वित्तीय लेखों पर नियंत्रण रखता है। अगला क्वेश्चन, विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को अधिकतम कितने समय तक रोक सकती है? अधिकतम चार माह तक रोक सकती है। विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को अधिकतम छः चार महीने तक रोक सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधानसभा को विधान परिषद का सृजन एवं उसे समाप्त करने का अधिकार प्राप्त है? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के तहत अधिकार प्राप्त है, आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के तहत। अगला क्वेश्चन, राज्य की विधानसभाओं में सदस्यों की संख्या किस अनुच्छेद में निर्धारित की गई है? अनुच्छेद 170 में, आर्टिकल 170 में राज्य की विधानसभाओं में सदस्यों की संख्या निर्धारित की गई है, आर्टिकल 170 में। अगला क्वेश्चन, राज्य विधानसभा के निर्वाचन का संचालन कौन करता है? भारत का निर्वाचन आयोग संचालन करता है। भारत का निर्वाचन आयोग राज्य विधानसभा के निर्वाचन का संचालन करता है, भारत का निर्वाचन आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? गोवा राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य विधानसभा अध्यक्ष यानी कि स्पीकर अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? उपाध्यक्ष को सौंपता है। राज्य विधान विधानसभा के उपाध्यक्ष को अपना त्यागपत्र देता है विधानसभा का अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन, विधानसभा के सदस्यों की निर्हताओं से संबंधित प्रश्नों पर अंतिम निर्णय किसके द्वारा दिया जाता है? अंतिम निर्णय राज्यपाल के द्वारा लिया जाता है। राज्यपाल के द्वारा अंतिम निर्णय लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? 25 वर्ष है। विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा 25 वर्ष होनी चाहिए और विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा तीस वर्ष होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन, राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन एवं भत्तों का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? राज्य विधानसभा द्वारा किया जाता है। राज्य मंत्रियों के वेतन और भत्तों का निर्धारण राज्य विधानसभा द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन, वर्ष 1956 में कितने पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल थे? पांच, पांच पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल थे, पांच पुनर्गठित राज्यों में। अगला क्वेश्चन, प्रथम महिला मुख्यमंत्री भारत के किस राज्य में बनी थी? उत्तर प्रदेश राज्य में प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी। और प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी थी। सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री थी। सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री थी उत्तर प्रदेश राज्य की। अगला क्वेश्चन, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं? कलकत्ता उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का उच्च न्यायालय कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन एवं भत्ते किस निधि से दिए जाते हैं? राज्य की संचित निधि से दिए जाते हैं। हाई कोर्ट के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते राज्य की संचित निधि से दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय के निर्णय से पूर्व किस उच्च न्यायालय ने यह कहा कि तीन बार तलाक होना गैर कानूनी है? इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने कहा था कि तीन बार तलाक होना गैर कानूनी है। अगला क्वेश्चन, एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? राष्ट्रपति को देता है। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है, प्रेसिडेंट को देता है, भारत के राष्ट्रपति को देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? बासठ वर्ष होती है। हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ वर्ष होती है और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु पैंसठ वर्ष होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन हेतु रिट जारी करता है तो उस लेख को क्या कहते हैं? परमादेश कहते हैं, परमादेश कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में उच्च न्यायालयों की कुल कितनी संख्या है? पच्चीस उच्च न्यायालय हैं भारत में, कुल पच्चीस हाई कोर्ट हैं। अगला क्वेश्चन, राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार के अंतर्गत अधिकार नहीं आता है। परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार नहीं आता है, परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार नहीं आता है राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य क्षेत्राधिकार के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन, अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का परीक्षण कौन सी याचिका करती है? उत्प्रेषण करता है, उत्प्रेषण करता है। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के अनुसार जिला न्यायाधीशों के अंतर्गत कौन सम्मिलित नहीं होता है? अधिकरण न्यायाधीश जिला न्यायाधीशों के अंतर्गत सम्मिलित नहीं होते हैं, अधिकरण न्यायाधीश।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निवारक निरोध के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए कितने समय तक बंदी बनाकर रखा जा सकता है? अधिकतम तीन माह तक बंदी बनाकर रखा जा सकता है, अधिकतम तीन महीने तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलाहाबाद उच्च न्यायालय का गठन कब हुआ था? अठारह में, 1866 में इलाहाबाद उच्च न्यायालय का गठन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है। उत्प्रेषण लागू किया जाता है। न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में उत्प्रेषण रिट जारी की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सूची के विषयों पर केंद्र व राज्य सरकारें दोनों कानून बना सकती हैं? समवर्ती सूची के विषय पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं। समवर्ती सूची के विषय पर, और समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। समवर्ती समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची ली गई है। अगला क्वेश्चन, केंद्र राज्य के मध्य विषयों का बंटवारा किस अनुसूची में है? सातवीं अनुसूची में है। केंद्र और राज्य के मध्य विषयों का बंटवारा सातवीं अनुसूची में है। अगला क्वेश्चन, केंद्र राज्य संबंधों पर वर्ष 1971 में राजमन्नार समिति का गठन किस राज्य के द्वारा किया गया था? तमिलनाडु राज्य के द्वारा राजमन्नार समिति का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रीय परिषदों का सृजन किसके माध्यम से किया गया है? संसदीय कानून के द्वारा किया गया है। क्षेत्रीय परिषदों का सृजन किया गया है संसदीय कानून के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राज्यीय परिषद का उपबंध किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद दो में अंतर्राज्यीय परिषद का उपबंध किया गया है, आर्टिकल दो में। अगला क्वेश्चन, रेडियो या दूरदर्शनों के विज्ञापनों पर कर कौन लगाता है? राज्य सरकार लगाता है। रेडियो और दूरदर्शनों पर कर लगाता है राज्य सरकार। अगला क्वेश्चन, केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? अनुच्छेद 245 तथा 246 के अंतर्गत केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन किया गया है, शक्तियों का बंटवारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष होता है, भारत का प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ द्वारा कौन सा कर लगाया व वसूला जाता है और संघ तथा राज्यों में बांटा जाता है? कृषि आय के अतिरिक्त आय पर जो कर लगाया जाता है और संघ और राज्यों में बांटा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकरिया आयोग का गठन कब किया गया था? मार्च उन्नीस सौ तिरासी में, मार्च उन्नीस सौ तिरासी में सरकरिया आयोग का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में प्रावधान किया गया है कि विधि के प्राधिकार के बिना न तो कोई कर लगाया जा सकता है और न ही एकत्रित किया जा सकता है? अनुच्छेद 265 में, आर्टिकल 265 में बताया गया है न तो कोई संविधान के अधिकार के बिना कर लगाया जा सकता है और न ही एकत्रित किया जा सकता है। आर्टिकल 265 में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कब किया गया था? 18 मई 1990 को अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया गया था, 18 मई 1990 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र राज्य संबंधों को विशेष रूप से किस प्रसंग में म्युनिसिपल संबंध कहा गया है? वित्तीय मामलों में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में कहा गया है। वित्तीय मामलों में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंधों का विवरण दिया गया है? भाग 11 में दिया गया है। केंद्र राज्य विधायी संबंधों का विवरण दिया गया है भाग 11 में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जल संबंधी विवादों का न्याय निर्णय किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अनुच्छेद दो सौ बासठ के अंतर्गत जल संबंधी विवादों का न्याय निर्णय किया जाता है, आर्टिकल दो सौ बासठ के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सुझाव किस समिति ने दिया कि राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत राज्य मंत्री परिषद के पद धारित करने से संबंधित प्रावधान समाप्त कर दिया जाए? राजमन्नार समिति ने कहा था, राजमन्नार समिति ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में संघ और राज्यों के प्रशासनिक संबंधों का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 256 से अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में बताया गया है, अनुच्छेद 256 से अनुच्छेद दो सौ तिरसठ तक। अगला क्वेश्चन, अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा था कि राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है? के एम नाम्बियार ने कहा था, के एम नाम्बियार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वो बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे? अनुच्छेद 355 में, आर्टिकल 355 में कहा गया है कि भारत सरकार राज्यों की बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति से रक्षा करे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? अनुच्छेद 356 के तहत राष्ट्रपति शासन किसी भी राज्य में लागू किया जा सकता है, आर्टिकल 355 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति मूल अधिकारों यानी कि अनुच्छेद 20 और 21 के अतिरिक्त के कार्यान्वयन के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थगित कर सकता है? अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ, आर्टिकल 365 के अंतर्गत स्थगित कर सकता है। अगला क्वेश्चन, संसद द्वारा आपातकाल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि में होना आवश्यक है? एक माह की अवधि के अंतर्गत संसद द्वारा आपातकाल की घोषणा का अनुमोदन होना आवश्यक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया था? पंजाब राज्य में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन लगाया गया था, पंजाब राज्य में। अगला क्वेश्चन, वित्त आयोग में अध्यक्ष के अतिरिक्त कुल कितने सदस्य होते हैं? अध्यक्ष के अतिरिक्त चार अन्य सदस्य होते हैं। वित्त आयोग में चार अन्य सदस्य होते हैं। और वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति करता है। अगला क्वेश्चन, केंद्र एवं राज्य के मध्य वित्तीय विवादों का समाधान किन संस्था के द्वारा किया जाता है? वित्त आयोग के द्वारा केंद्र एवं राज्य के मध्य वित्तीय विवादों का समाधान किया जाता है। अगला क्वेश्चन, केंद्र की समेकित निधि राज्यों को राजस्व की सहायता हेतु अनुदान देने वाले सिद्धांतों की अनुशंसा कौन सा प्राधिकरण करता है? वित्त आयोग करता है, वित्त आयोग करता है। अगला क्वेश्चन, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? 15 मार्च 1950 को योजना आयोग की स्थापना की गई थी, 15 मार्च 1950 को। अगला क्वेश्चन, योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे, क्योंकि ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे और प्रधानमंत्री योजना योजना आयोग का अध्यक्ष होता था, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग कौन सा निकाय है? नीति आयोग गैर संवैधानिक निकाय है। नीति आयोग गैर संवैधानिक निकाय है। और नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? नीति आयोग का अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है। प्रधानमंत्री नीति आयोग का अध्यक्ष होता है। अगर बात करें वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष की, तो नरेंद्र मोदी नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब किया गया था? नीति आयोग की घोषणा की गई थी 2014 में। नीति आयोग की घोषणा 15 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी, 15 अगस्त 2014 को। और 1 जनवरी 2015 को इसका इसका गठन किया गया, 1 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? अगस्त उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना की गई, अगस्त उन्नीस सौ चौवन में। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? भारत का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि एनडीसी की अध्यक्षता करता है। वर्तमान में अगर बात करें राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष की, तो नरेंद्र मोदी वर्तमान में एनडीसी के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन, नीति आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार के वार्ता क्रम में कौन सा दर्जा दिया गया है? भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान दर्जा दिया गया है नीति आयोग के उपाध्यक्ष को। अगला क्वेश्चन, नीति आयोग तथा राज्य सरकारों के मध्य समन्वयकर्ता का कार्य कौन करता है? राष्ट्रीय विकास परिषद एनडीसी करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, योजना आयोग ने संघ का स्थान ले लिया है और हमारा देश अनेक अर्थों में एकल प्रणाली की तरह कार्य कर रहा है, ये कथन किसके द्वारा दिया गया है? के संथानम के द्वारा दिए गए हैं। ये कथन के संथानम के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजनीतिक दल को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल की मान्यता देने का अधिकार किसे प्राप्त है? चुनाव आयोग को प्राप्त है। राजनीतिक दल को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल की मान्यता देने का अधिकार केवल चुनाव आयोग को प्राप्त है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को राष्ट्रपति के द्वारा पाँच सालों के लिए नियुक्त किया जाता है। दोस्तों I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, ये भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।